नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 18 अगस्त 2022 के डेली News Analysis और Editorial Analysis में आपका स्वागत है। कौन-कौन से एडिटोरियल्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करूँगा, चार एडिटोरियल्स की बात होगी। ये जो फोर्थ ताइवान क्राइसिस हुई है, नैन्सी पेलोसी की विजिट के बाद जो मिलिट्री ड्रिल्स यहाँ पे कंडक्ट की हैं चाइना ने, इसी को आप बोल रहे हो फोर्थ ताइवान क्राइसिस। इससे पहले की तीन ताइवान क्राइसिस कब हुई, चाइना का क्या रिस्पॉन्स रहा है ताइवान को लेके, यूएस हिस्टोरिकली ताइवान को लेके क्या करता था, इसके बारे में यहाँ पे एक बातचीत करी गई है, इसको हम देखेंगे। फिर भाई यूएस और इंडिया के बीच में जो मैरीटाइम पार्टनरशिप आगे बढ़ रही है, इसका पोटेंशियल बढ़ा है, बट क्या सच में हम लोग एक लिमिट के आगे बढ़ पाए हैं, इसके बारे में यहाँ पे बात की गई है, इसको देखूँगा मैं आपके साथ, इस पर्टिकुलर आर्टिकल को डिस्कस करूँगा। फिर अडॉप्शन से रिलेटेड लॉज है, इसके ऊपर रिसेंटली Current Affairs में भी जान-, बातचीत की थी मैंने, यहाँ पे भी एक आर्टिकल है, इसको देखेंगे। स्पोर्ट्स बॉडीज के बैड गवर्नेंस को लेके एक आर्टिकल है, इसको देखेंगे। आईएएस की पोस्टिंग को लेके जो सेंटर और स्टेट के बीच में टसल होता है, अगर समय मिला तो मैं अलग से इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँगा। तो मेन चार आर्टिकल्स मैं यहाँ पे करंट के आपकी एडिटोरियल डिस्कस करूँगा। फिर रोहिंग्या क्राइसिस को लेके क्या हो रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। केंद्र की सरकार के अंदर से अलग-अलग मिनिस्टर्स के अलग-अलग स्टैंड निकल के आ रहे हैं, ये स्टैंड अलग-अलग क्यों है, इसको देखेंगे। केजरीवाल जी का make India number one campaign क्या है, इसको देखेंगे। फेलोशिप्स जो कि दी जाती थी हमारे रिसर्च स्कॉलर्स को, ये बंद हो गई हैं सिंस अप्रैल। क्यों बंद हुई हैं, अभी इनको चालू करने के लिए क्या इंटरिम एग्रीमेंट किया जा रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। रिकॉर्ड प्रोडक्शन ऑफ राइस हुआ है, कितना हुआ है, इसको देखेंगे। दिल्ली में पीएम 2.5 का लेवल दुनिया में सबसे बेकार है। दो चीज़ों का लेवल यहाँ पे मॉनिटर किया गया, एक पीएम 2.5 का, एक एनओ2 का। एनओ2 में इतना इंडिया पीछे नहीं है जितना पीएम 2.5 में, इसको देखेंगे। और डेथ सेंटेंस में सेम डे सेंटेंसिंग, मतलब मान लो आपने ऐसा कोई क्राइम किया जिसमें डेथ की सजा है, मौत की सजा है, तो क्या उस क्राइम के लिए जिस दिन आपको कन्विक्ट किया जा रहा है उसी दिन आपको मौत की सजा सुना दिया जाए तो सही है, क्या सेम डे सेंटेंसिंग सही है, इसके बारे में बात करेंगे। तो इतने आर्टिकल्स हैं। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं। म्यूज, म्यूज मतलब to think carefully about something for a time without noticing what is happening around you, मतलब एकाग्रित होकर चिंतन करना, आसपास ओवरऑल देखे बिना क्या चल रहा है उसके बारे में कुछ समय तक सोचना, ठीक है ना। तो किसी भी चीज के बारे में कुछ समय तक बहुत ध्यान से सोचना, इसको आप बोलते हो म्यूज। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Group में आपको लेक्चर की पीडीएफ और लेक्चर की नोटिफिकेशन दोनों अवेलेबल हो जाएगी। इंस्टाग्राम पे आपके साथ जुड़ने की कोशिश करता हूँ, हो सके दोस्तों तो सुपर thanks का ऑप्शन दबा के मदद करें, नीचे लाइक बटन के बगल में आपको सुपर thanks का ऑप्शन दिख जाएगा।
ठीक है, अब कल हुआ क्या, हरदीप सिंह पुरी साहब, Hardeep Singh Puri minister for urban development है, इन्होंने क्या बोला कि भाई रोहिंग्यास के लिए हमने एक बड़ा डिसीजन लिया है, मतलब सरकार ने एक बड़ा डिसीजन लिया है। रोहिंग्यास को जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाले जो फ्लैट्स हैं बक्करवाल एरिया दिल्ली में, वहां पे शिफ्ट किया जाएगा। उनको United Nations High Commissioner for ये जो रिफ्यूजीज की जो आईडीज हैं वो प्रोवाइड की जाएंगी, दिल्ली पुलिस का प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा। इस प्रकार के कुछ ट्वीट्स हरदीप सिंह पुरी साहब की तरफ से आए। अभी जैसे ही ये ट्वीट्स निकल के आए उसके बाद ही होम मिनिस्ट्री की तरफ से एक ट्वीट निकल के आया कि हमने ऐसी कोई भी स्कीम लॉन्च नहीं की है जहां पे रोहिंग्यास को बकरवाल में शिफ्ट किया जाएगा। रोहिंग्यास इलीगल फॉरेनर्स हैं, इनको देश के बाहर भेजना हमारा ऑब्जेक्टिव है। ये जिस देश से आए हैं, बेसिकली म्यांमार की बात हो रही है, वहां की सरकार से हम ऑलरेडी बातचीत कर रहे हैं इनको वापस भेजने के लिए। तो बेसिकली पहले तो minister for urban development Hardeep Singh Puri साहब ने बोला है कि जो रोहिंग्या माइग्रेंट्स हैं म्यांमार के, इनको हम welcome करते हैं और ओवरऑल बकरवाल एरिया में जो ईडब्ल्यूएस फ्लैट है वहां पे रिलोकेट करेंगे। बाद में होम मिनिस्ट्री की तरफ से यहाँ पे क्लैरिफिकेशन आया, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जिस जगह पे रोहिंग्या रह रहे हैं उसको एक डिटेंशन सेंटर में कन्वर्ट किया जाएगा। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस वाले जो फ्लैट हैं बकरवाल एरिया में, वहां पे शिफ्ट करने की कोई भी डिसीजन अभी मोदी सरकार द्वारा नहीं लिया गया। देखिए, ये टॉपिक बहुत हद तक पॉलिटिकल है। इंडिया ऑलरेडी एक बहुत गरीब देश है, हमारे पास हमारी खुद की आबादी के लिए रहने खाने नौकरियों का इंतजाम नहीं है, तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि हजारों लाखों की तादाद में किसी भी धर्म के माइग्रेंट्स बाहर के देशों से आए, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो। ठीक है, अब नो डाउट ये रोहिंग्या जो मुस्लिम्स हैं काफी परेशानी में रहे। म्यांमार के अंदर इनके अगेंस्ट बहुत अत्याचार हुआ है, एक प्रकार का एथनिक क्लेंजिंग कैंपेन चलाया गया इनके अगेंस्ट। तो ये लोग आसपास के देशों में भागे, बहुत सारे यूरोप में भी गए, बहुत सारे बांग्लादेश में गए, इंडिया में भी बहुत सारे यहाँ पे आ गए हैं। लेकिन इनको इंडिया के अंदर प्रॉपर सरकार के खर्चे पर रिलोकेट करना, इसके अगेंस्ट इंडिया के अंदर बहुत डोमेस्टिक कंसर्न्स है। विश्व हिंदू परिषद और भी बहुत से ग्रुप्स हैं, बहुत सारे मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि सरकार के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं कि जो रोहिंग्यास हैं ये इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, इलीगल फॉरेनर्स हैं, इनको आप सेटल करने का डिसीजन कैसे ले सकते हो। तो ये सब यहाँ पे हो रहा है। अभी के लिए दिल्ली के मदनपुर इलाकों में कैंप बनाए गए हैं रोहिंग्या मुस्लिम्स के लिए। इस कैंप को बेसिकली एक डिटेंशन कैंप में बदलने की बात चल रही है। अब यहाँ पे बहुत सारी पॉलिटिकल ब्लेम गेमिंग भी हो रही है। जो होम मिनिस्ट्री है केंद्र की, उसने ओवरऑल दिल्ली की जो आम आदमी पार्टी की सरकार है उससे बोला है कि इमीडिएटली दिल्ली में जिस मदनपुर के इलाके में रोहिंग्या मुस्लिम्स रहते हैं इसको आप डिटेंशन सेंटर में कन्वर्ट करो।
दिल्ली की सरकार बोल रही है कि भाई देखिए डिटेंशन सेंटर में बनाने की अथॉरिटी है फॉरेनर्स रीजनल रजिस्ट्रेशन ऑफिस के पास, और ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर। तो केंद्र की सरकार डिटेंशन सेंटर बनाए, हमें डिटेंशन सेंटर बनाने को क्यों बोल रहे हो? प्लस हरदीप सिंह पुरी साहब की तरफ से जो अनाउंसमेंट आया, इस अनाउंसमेंट के रिस्पेक्ट में दिल्ली गवर्नमेंट को कोई जानकारी नहीं थी। तो दिल्ली गवर्नमेंट ये बोल रही है कि हमसे छुपा के डिसीजन लिए जा रहे हैं रोहिंग्या मुस्लिम्स को लेके। फिर बहुत सारे हिंदू इमिग्रेंट्स जो कि पाकिस्तान से परसिक्यूट होके आए हैं, वो यहाँ पे बोलने लग रहे हैं कि क्या हमको इस्लाम में कन्वर्ट करने पे आप ऐसे जमीनें फ्लैट दोगे जिस प्रकार से रोहिंग्या मुस्लिम्स को दे रहे हो। तो हालात इनके कंटेक्स्ट में काफी मुश्किल है और डोमेस्टिक अपोजिशन भी बहुत आ रहा है इनकी पोजीशन को लेकर। तो ये जो रोहिंग्या मुस्लिम्स हैं प्रिडोमिनेटली इस्लाम को फॉलो करते हैं। एक जेनोसाइड हुआ था, रोहिंग्या जेनोसाइड 2017 में म्यांमार में, सात लाख चालीस हजार रोहिंग्या बांग्लादेश भाग गए थे। चौदह लाख लगभग म्यांमार में रहते थे, लेकिन म्यांमार से उनको वहां पे भगाया गया। म्यांमार का जो 1982 का नेशनलिटी लॉ आया था ना, उसने रोहिंग्या को कभी म्यांमार का सिटीजन माना ही नहीं। म्यांमार में इनके मूवमेंट के अगेंस्ट, एजुकेशन के अगेंस्ट, सिविल सर्विस जॉब्स के अगेंस्ट रिस्ट्रिक्शंस थी, इसलिए ये लोग इधर उधर भागे। और म्यांमार ने जिस प्रकार से भगाया है रोहिंग्या मुस्लिम्स को, इसको एक्चुअली में अपार्थाइड से कंपेयर किया है बिशप डेस्मंड टूटू ने। बिशप डेस्मंड टूटू खुद साउथ अफ्रीका के एंटी अपार्थाइड एक्टिविस्ट हैं, नोबेल लॉरिएट हैं। तो जिस प्रकार से म्यांमार की सरकार ने रोहिंग्या मुस्लिम्स को भगाया है, इस एक्टिविटी को अपार्थाइड से यहाँ पे कंपेयर किया गया। अगर आप देखो तो 2017 में एक मास डिस्प्लेसमेंट हुआ तो रोहिंग्यास का। इस मास डिस्प्लेसमेंट और जेनोसाइड को लेकर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी केस अभी चल रहा है। अगली news GS paper two, Kejriwal ji ने लॉन्च किया है मेक इंडिया नंबर वन। जो भी इनके कमिश्नर दोस्त रहे होंगे, जो आज की डेट में चीफ कमिश्नर बन गए होंगे, वो सोच रहे होंगे यार क्या आदमी था, इसने क्या जबरदस्त काम कर दिया। नो डाउट देखिए केजरीवाल जी सक्सेसफुल तो रहे हैं, इनकम टैक्स में कमिश्नर थे एक समय पे। अभी अच्छा ये आपके लिए भी कह लीजिए एक इंस्पिरेशन की बात है, आप ब्यूरोक्रेट बनने के बाद बहुत कुछ कर सकते हो, ये केजरीवाल जी से आप सीख सकते हैं। तो 2024 के लोकसभा पोल्स में आम आदमी पार्टी बहुत सारी सीटें जीते, इसके लिए यहाँ पे make India number one campaign launch किया है अरविंद केजरीवाल साहब। इस make India number one campaign में पांच टारगेट सामने रखे हैं: free and quality education, health care for all, equality and safety for women, jobs for youth and fair price for farmers produce. तो इन पांच आधारों पर आम आदमी पार्टी 2024 का जनरल इलेक्शन लड़ेगी। केजरीवाल साहब का क्या बोलना है कि हम इंडिया को स्ट्रॉन्गेस्ट और ग्रेटेस्ट नेशन बनाना चाहते हैं। मैं चाहता हूं कि सारे 130 करोड़ इंडियंस मेरे साथ हैं और मिलके इंडिया को नंबर वन बनाएं। ताल कटोरा स्टेडियम में आपका इवेंट था, वहां पे उन्होंने ये सब बोला। हम लोग बहुत हद तक पॉलिटिकल रैंगलिंग में फंस चुके हैं, हेट्रेड में जी रहे हैं, धार्मिक और कास्ट के आधार पर एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। अभी के जो पॉलिटिशियंस हैं वो इनकॉम्पिटेंट हैं, वो देश को बर्बाद कर देंगे। इस प्रकार की बात यहाँ पे केजरीवाल जी कह रहे हैं। अभी पंजाब में आम आदमी पार्टी जीती है, गोवा और उत्तर प्रदेश उत्तराखंड में हार गई है। अभी गुजरात हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी तेजी से कैंपेनिंग कर रही है। Let's see कितना जीत पाती है।
अगली न्यूज़ जीएस पेपर टू के रिस्पेक्ट्स में University Grants Commission to disburse fellowship for disabled till September तीस। Government policies and intervention education में न्यूज़ काम आएगी। देखिए क्या हुआ, पीएमओ का यहाँ पे इंटरवेंशन हुआ है। देखिए फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा कुछ नियम कानून बदले गए थे। इन नियम कानूनों के बदले जाने की वजह से कुछ चेंजेस हो गए थे। देखिए क्या होता है, हमारे यहाँ पे बहुत सारी फेलोशिप्स चलती हैं, एमफिल की, पीएचडी की, सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स के थ्रू पैसा जाता है रिसर्च स्कॉलर्स के पास। अगर आप यहाँ पे देखो तो कुछ स्कीम्स का नाम लूँगा, National Fellowship for Persons with Disabilities, National Fellowship for Scheduled Caste, National Fellowship for Other Backward Classes, एक Maulana Azad National Fellowship for Minorities Affairs Ministry. तो इन सब स्कीमों के अंदर जिन भी बच्चे को रिसर्च में एडमिशन दिया गया है उनको प्रति महीने या प्रति साल के आधार पर थोड़ा बहुत पैसा दिया जाता है सरकार की तरफ से। अब वो पैसा पहले रिलीज होता था यूजीसी से, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन से। यूजीसी को पैसा कंसर्न मिनिस्ट्री देती थी, जैसे कि Ministry of Social Justice and Empowerment ये पैसा देगी अगर ओवरऑल शेड्यूल कास्ट के रिस्पेक्ट में स्कॉलरशिप जानी है। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स पैसा देगी अगर माइनॉरिटी से रिलेटेड कोई स्कॉलरशिप स्कीम है। तो पैसा मिनिस्ट्री से ही आता था, वो जाता था यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के पास और यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन इन स्कॉलर्स को पैसा दे देता था। अभी क्या है, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने नियम बदले और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने नियम बदल के क्या बोला कि भाई देखो एक सेंट्रल नोडल एजेंसी बनाओ जो ये पैसा डिसबर्स करेगा, या फिर जो मिनिस्ट्रीज हैं वो अपने आप से पैसा दें, पैसा यूजीसी के थ्रू अब नहीं जाएगा। तो या तो एक सेंट्रल नोडल एजेंसी बनाओ जो कि यहाँ पे पैसा देगा इन स्कॉलर्स को, या फिर ओवरऑल अलग-अलग मिनिस्ट्रीज खुद से ओवरऑल पैसा डिसबर्स करें। तो जैसे ही फाइनेंस मिनिस्ट्री ने नियम बदले, यूजीसी ने बोल दिया कि भैया अब तो हम पैसा पे करेंगे नहीं। तो क्या हुआ कि अप्रैल से पैसा रुक गया। अप्रैल से इन हजारों स्कॉलर्स के पास कोई भी महीने के आधार पर रिसर्च का पैसा नहीं गया। क्या होता है ना कि जब किसी डिसएडवांटेज क्लास के बच्चे की पढ़ाई की बात आती है या फिर कोई इंसान इंडिया के रिसर्च के रिस्पेक्ट में काम कर रहा है, तो वो अपने आप का सस्टेनेबल कह लो यू नो जीवन यापन कर सके, इसके लिए उसको हर महीने का कुछ पैसा दिया जाता है। अगर आप किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में रिसर्च कर रहे हो ऑफिशियली, ठीक है ना, जैसे कि गेट क्वालिफाई करके अगर आप किसी आईआईटी बॉम्बे में एज अ रिसर्च स्कॉलर पढ़ाई कर रहे हो तो प्रति महीना बीस पच्चीस हजार रुपये जितना भी है, मुझे पैसा नहीं पता कितना है, वो जाता है। और वो यूजीसी के थ्रू जाता था, अभी यूजीसी के थ्रू नहीं जाएगा, सीधे मिनिस्ट्री ट्रांसफर करेगी। तो यूजीसी ने पैसा देने से मना कर दिया, कई महीने हो गए पैसा जा ही नहीं पा रहा है, क्योंकि अलग-अलग मिनिस्ट्रीज के पास कोई भी मैकेनिज्म नहीं है पैसा ट्रांसफर करने का। तो अभी के लिए प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में इस चीज को लेके बातचीत हुई है और एक इंटरिम डिसीजन ये निकाला गया है कि 30 सितंबर तक ये पैसा यूजीसी के थ्रू ही जाएगा, लेकिन 30 सितंबर के बाद या तो सेंट्रल मिनिस्ट्रीज खुद कोई ऐसा मैकेनिज्म इवॉल्व करें जिसके थ्रू वो पैसा ट्रांसफर करेंगी, या फिर यूजीसी को ही सॉरी या फिर सेंट्रल नोडल एजेंसी बनानी पड़ेगी।
इस पैसे को रिसर्च स्कॉलर्स तक पहुँचाने के लिए। समझ गए आप बात को? तो ये है यहाँ पे यूजीसी ने फाइनेंस मिनिस्ट्री के नियम चेंजेस के चलते पैसा ट्रांसफर करना बंद किया। हालाँकि पीएमओ में बातचीत के बाद यूजीसी को इंस्ट्रक्शंस मिले कि 30 सितंबर तक पैसा तुम ही दोगे, लेकिन 30 सितंबर के बाद इन अलग अलग मिनिस्ट्रीज को कोई ना कोई मैकेनिज्म लेके आना पड़ेगा पैसा ट्रांसफर करने के लिए। अगली, Supreme Court reserves verdict on whether same day sentencing, GS paper two judiciary में न्यूज आपको काम आएगी। देखिए 16 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज के ऊपर डाइट उठाया कि मान लो किसी एक इंडिविजुअल के ऊपर किसी एक इल्जाम का कन्विक्शन के चार्जेस लगते हैं तो क्या उसी दिन उसको मौत की सजा सुनाई जा सकती है? क्या होता है ट्रायल कोर्ट्स में, सेशंस कोर्ट्स में ओवरऑल किसी एक इंडिविजुअल ने क्राइम किया, उसके लिए सुनवाई चल रही है। अभी सुनवाई में ये प्रूव हो गया कि हाँ भाई इसने क्राइम किया है, तो जब क्राइम प्रूव हुआ क्या उसी दिन उसको मौत की सजा दिला देना सही है? क्या मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस को सही तरीके से खंगाला गया? मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस अगर आपको ना पता हो, मैं आपको पहले बता दूँ, मैं बहुत डिटेल में Current Affairs और एडिटोरियल दोनों में मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस की बात कर चुका हूँ। मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस वो सर्कमस्टांसेस होते हैं जो कि एक इंडिविजुअल की पास्ट कंडीशंस को पॉइंट आउट करते हैं। जैसे एक इंडिविजुअल है, इसने मान लो एक नौ साल की बच्ची का रेप किया, उसको मर्डर कर दिया, तो अब इसके खिलाफ केस चलेगा, लेकिन केस के चलते वक्त इस इंडिविजुअल के बैकग्राउंड को देखा जाएगा, इसका इकोनॉमिक बैकग्राउंड, इसके घर में क्या हालात है, जब ये बच्चा बड़ा हो रहा था, जन्म के बाद से इस बच्चे के साथ क्या हुआ, बड़े होते तक इसके ऊपर क्या-क्या अत्याचार हुए, तो ये सारी कंडीशंस और सर्कमस्टांसेस में ध्यान रखते हुए फिर ओवरऑल सजा सुनाई जाएगी, मतलब मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस को कंसीडर किया जाएगा सजा सुनाते वक्त। तो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने सेम डे सेंटेंसिंग के ऊपर बातचीत की। अब इस सेम डे सेंटेंसिंग में जो सरकार के बिहाफ पे अटॉर्नी जनरल है के के वेणुगोपाल, इन्होंने बोला कि सेम डे सेंटेंसिंग ठीक नहीं है। तो के के वेणुगोपाल साहब सरकार के बिहाफ पे क्या बोल रहे हैं कि भाई देखिए, जिस दिन कन्विक्शन हुआ है, जिस दिन उसका क्राइम प्रूव हुआ है, उसी दिन मौत की सजा सुनाना सही नहीं है। बेटर ये रहेगा कि कोई भी ऐसा क्राइम जहाँ पे कन्विक्शन हुआ है और मौत की सजा एक ऑप्शन है, उस केस में उस प्रोसीडिंग को कुछ दिनों के लिए एडजर्न कर देना चाहिए और उस कुछ दिनों के टाइम में जो डिफेंस टीम है वो डिफेंस टीम एक इंडिविजुअल के चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस को, उसके ट्रॉमेटिक इवेंट्स को, उसके फिजिकल मेंटल हेल्थ अब्यूज को, उसके फैमिलियल, सोशल और कल्चरल फैक्टर्स को खंगाल सके, जिससे मिटिगेटरी सर्कमस्टांसेस के बारे में पता लगाया जा सके। फिर इन मिटिगेटरी सर्कमस्टांसेस को कोर्ट ऑफ लॉ में सामने रखा जाएगा और फिर फाइनली यहाँ पे सजा सुनाई जाएगी सर, मतलब कोर्ट के द्वारा। तो बेसिकली यहाँ पे ओवरऑल अलग-अलग, अच्छा सरकार की तरफ से जो हमारे अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने ये बोला। एमिकस क्यूरी जो फ्रेंड ऑफ द कोर्ट है, सीनियर एडवोकेट सिद्धार्थ देव, इन्होंने क्या बोला? इन्होंने ये भी ये बोला कि जो ट्रायल जज है उस ट्रायल जज को सजा के बारे में डिस्कस करते वक्त या इनफैक्ट सजा सुनाने से पहले हर एफर्ट करना चाहिए पता करने के लिए कि मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस क्या है। बेसिकली डेथ सेंटेंसिंग में क्या होता है ना, डेथ सेंटेंसिंग के रिस्पेक्ट में मान लीजिए कोई एक इंडिविजुअल है जिसने बहुत एक एक्यूट क्राइम किया, रेप किया, आपका मर्डर किया, तो ऐसे केसेस में जब भी कोर्ट्स में एडजुडिकेशन होता है तो कोर्ट इस मोड में रहते हैं कि हाँ इस इंडिविजुअल ने गलती की, इसको सजा सुनाओ। और जो बेसिक मिटिगेटरी सर्कमस्टांसेस इकट्ठा किए जाते हैं वो यही होते हैं कि उसका फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है, कहाँ पे रहता है, बहुत डिटेल में उसकी बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन चेक नहीं की जाती है। तो यहाँ पे बेसिकली कोर्ट में यही बातचीत हो रही कि डिटेल में बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन को चेक करिए, मतलब उसने क्राइम किया है तो उसको सजा सुनाने के मोड में ना रह के आप कोशिश ये करो कि पूरी तरीके से उसका बैक इन्फो पता करो, मिटिगेटरी सर्कमस्टांसेस को पता करो और उसके बेसिस पर सजा सुनाओ। यहाँ पे एक सीनियर एडवोकेट ने सिद्धार्थ अग्रवाल साहब जो प्रोजेक्ट 39 ए के बिहाफ पे सामने आए, डेथ पेनल्टी केसेस में बात करते हैं, इनका भी यही बोलना है कि भाई सेम डे सेंटेंसिंग सही नहीं है। सेम डे सेंटेंसिंग में एक इंडिविजुअल के मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस पे हम लोग ठीक तरीके से बातचीत नहीं कर पाते। मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस पे ठीक तरीके से बातचीत करने के बाद ही सजा सुनाई जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे उनका एक बड़ा ही वैलिड क्वेश्चन था कि भाई ये जो मिटिगेटरी सर्कमस्टांसेस ये सामने कब रखे जाएँगे, जब केस को इंट्रोड्यूस किया गया है और जब केस में कन्विक्शन की प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, मिलॉर्ड मिलॉर्ड चल रहा है डिफेंस का प्रोसिक्यूशन का, तब मिटिगेटरी सर्कमस्टांसेस आप रखोगे सामने, या फिर जब कन्विक्शन हो जाएगा, एक को मौत की सजा सुना, कन्विक्शन मतलब उसका क्राइम प्रूव हो जाएगा कि हाँ भाई इसने क्राइम किया है, उसके बाद सजा सुनाने से पहले मिटिगेटरी सर्कमस्टांसेस रखोगे, तो इस रिस्पेक्ट में भी सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे क्वेश्चन उठाया। तो इसके बारे में ओवरऑल डिटेल में बातचीत हुई है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने भी फाइनल वर्डिक्ट सुनाया नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में मैटर पहुँचा, क्या बातचीत हुई ये मैंने आपको यहाँ पे बता दी। जब फाइनल केस अपडेट आएगा मैं वो भी बताऊँगा। फिर जीएस पेपर थी environment degradation, Delhi PM 2.5 level worst in the world, Kolkata number दो पे। देखिए क्या हुआ है कि एक रिपोर्ट आई है यहाँ पे air quality and health in cities, इसको रिलीज किया है US based health effects institute ने। इसने दुनिया भर के 7000 शहरों के पॉल्यूशन और ग्लोबल हेल्थ इफेक्ट्स को स्टडी किया और बेसिकली दो पॉल्यूटेंट्स को मेनली स्टडी किया गया है, एक तो फाइन पर्टिकुलेट मैटर को और एक नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को। तो इस स्टडी में 2010 से लेकर 2019 का डाटा यहाँ पे स्टडी किया गया। अगर आप लो और मिडिल इनकम कंट्रीज की बात करो तो पीएम 2.5 यहाँ पे बहुत ज्यादा पाया जा रहा है, ठीक है ना। और NO2 की बात करो तो NO2 high, देखिए क्या है जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है ना, पीएम 2.5 का जो इंसिडेंस है वो लो और मिडिल इनकम कंट्रीज में बहुत ज्यादा है, NO2 का इतना नहीं है। NO2 का है बट अगर आप देखो तो जो डेवलप्ड और हाई इनकम कंट्रीज हैं यहाँ पे NO2 का पॉल्यूशन ज्यादा डोमिनेंट है।
तो बेसिकली पीएम 2.5 और एनओ2 इंडिया के कंटेक्स्ट में देखिए तो इंडिया के अंदर पीएम 2.5 का पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है, NO2 का इतना नहीं है। लेकिन ये सारी चीजें कंपेरेटिव है दोस्तों। किस प्रकार से कंपेरेटिव है मैं बताता हूं। अगर दुनिया भर के पॉल्यूशन लेवल्स की बात की जाए पीएम 2.5 के हिसाब से, तो नंबर वन पे आता है दिल्ली, नंबर टू पे आता है कोलकाता पूरी दुनिया में। पीएम 2.5 का लेवल दिल्ली में है 110 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब और कोलकाता में है 84 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब, 110 एंड चौरासी माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब, ठीक है। अब अगर आप NO2 levels की बात करो तो NO2 levels India के अंदर दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई में 20 से 30 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब है। अगर आप पीएम 2.5 लेवल के पॉल्यूशन के हिसाब से जा रहे हो तो इंडिया की दो शहर दिल्ली, कलकत्ता वन और टू मतलब टॉप की सिटीज में आती है पॉल्यूटेड में। लेकिन जब आप NO2 pollution पे जाओगे तो टॉप 20 में भी इंडिया का कोई शहर नहीं है। टॉप नंबर पे NO2 pollution में है आपका शंघाई, चाइना का, समझ गए। चाइना में NO2 का पॉल्यूशन लेवल है 41 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब। इंडिया के शहरों का दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई का आता है 20 से 30 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब। तो इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि NO2 का पॉल्यूशन लेवल इंडिया के अंदर नहीं है, है, बट ओवरऑल हम टॉप 20 में नहीं है। तो कंपेरेटिवली हमारा पॉल्यूशन कम है बाकी कंट्रीज से, लेकिन पॉल्यूशन हमारे यहाँ पे भी है, समझ गए। 2019 में अगर आप देखो WHO की क्या लिमिट है NO2 के लिए, WHO ने बोला है कि NO2 nitrogen dioxide का पॉल्यूशन लेवल 10 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर इंडिया का 20 से 30 है, हम ऑलरेडी डेंजरस जोन में है, बट हाँ टॉप 20 में नहीं है, बस यही हमारे लिए रियायत की बात है। 2019 में जितने भी 7000 शहर एनालाइज किए गए, छियासी परसेंट में WHO की 10 माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब का जो पॉल्यूशन लेवल है NO2 का, ये वायलेट हो रहा है। तो NO2 के पॉल्यूशन लेवल में हम टॉप पे नहीं आते, लेकिन पीएम 2.5 के पॉल्यूशन लेवल पे हम टॉप में आते हैं। बट इसका मतलब ये नहीं है कि NO2 का पॉल्यूशन लेवल इंडिया के अंदर है नहीं। हमारे बड़े-बड़े शहरों में NO2 का पॉल्यूशन लेवल है, अच्छा खासा है, WHO की मिनिमम प्रिस्क्राइब्ड लिमिट से बहुत ज्यादा है, ठीक है ना। फिर एक और चीज है कि पीएम 2.5 के कंपैरिजन में NO2 का एटमॉस्फेयर में जो प्रेजेंस होने का टाइम पीरियड है वो भी कम है। तो ये सब चीजें भी यहाँ पे मैटर करती हैं। फिर आज की आखिरी न्यूज जीएस पेपर थ्री में centre projects record production of rice, agriculture production में काम का ये। देखिए क्या है कि अगस्त 17 को यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने फोर्थ एडवांस एस्टिमेट रिलीज की। इसमें पता चला है कि जो प्रोडक्शन ऑफ फूड ग्रेन्स है इंडिया के अंदर 2021-22 एग्रीकल्चर ईयर में, एग्रीकल्चर ईयर कौन से महीने से कौन से महीने तक चलता है नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। ये है 315.72 मिलियन टन्स। ओवरऑल ये 2020-21 से 4.98 मिलियन टन्स, लगभग 5 मिलियन टन्स ज्यादा है।
अगर देखा जाए तो 2016-17, 2020-21 का average production of food grains अगर आप सालाना कैलकुलेट करोगे तो 2021-22 का 25 मिलियन टन ज्यादा निकल के आ रहा है। और रिकॉर्ड प्रोडक्शन निकल के आ रहा है राइस का, मेज का, ग्राम का, पल्सेस का, रेप सीड का, मस्टर्ड्स का, ऑयल सीड्स का, शुगर केन का। ये बोला है यूनियन एग्रीकल्चर और farmer welfare minister Narendra Singh Tomar साहब ने। और उन्होंने बोला है कि जो फार्मर फ्रेंडली पॉलिसी सेंटर की इसकी वजह से हो रहा है, जो फार्मर्स का हार्डवर्क है इसकी वजह से हो रहा है, और साइंटिस्ट के ड्यू डिलीजेंस की वजह से हो रहा है। अब देखते हैं टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन है तीन सौ पंद्रह पॉइंट बहत्तर मिलियन टन्स। राइस का प्रोडक्शन कितना है? 130.29 मिलियन टन्स। ये फोर्थ एडवांस एस्टिमेट है। पिछले पाँच सालों में राइस का एवरेज प्रोडक्शन क्या रहा है? 100, मैं आपको यहां बताता हूं, 13.85 मिलियन टन ज्यादा रहा है। बेसिकली लास्ट फाइव इयर्स 2016-17 से लेके 2020-21 तक जो एवरेज प्रोडक्शन रहा है राइस का वो है 116.44 मिलियन टन। और इस साल में कितना है? 130.29 मिलियन टन, लगभग तेरह दशमलव पचासी मिलियन टन ज्यादा है, 13.85 मिलियन टन। तो मतलब राइस का प्रोडक्शन 2021-22 में बहुत ज्यादा है। वीट का कितना है? 106.84 मिलियन टन, पिछले पांच सालों के एवरेज से 2.96 ज्यादा है। ओके, तो इस कंटेक्स्ट में देखिए तो हमारा rice production, wheat production, overall food grain production बढ़ा है, जो कि हमारे लिए एक बहुत पॉजिटिव न्यूज है। तो ये था आज का करंट अफेयर्स डिस्कशन दोस्तों। अब आ जाते हैं हम लोग एडिटोरियल डिस्कशन पे। अगर अब तक आपने वीडियो पे लाइक का बटन नहीं दबाया है तो जरूर दबा दीजिएगा। फोर्थ ताइवान क्राइसिस की यहाँ पे बात की जा रही है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, याद रखिएगा। ये बात है 15 अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ की। सोलहवीं सुप्रीम स्टेट काउंसिल चल रही थी, माओ जेडोंग भाषण दे रहे थे और इस भाषण में माओ जेडोंग ने एक स्टोरी सुनाई, the cocky scholar sitting at night. Cocky scholar, एक स्कॉलर था, यंग स्कॉलर था, अपने कमरे में बैठा था। एकदम से उस स्कॉलर ने जब खिड़की की तरफ देखा तो खिड़की से एक घोस्ट अंदर की तरफ झांक रहा था और उस घोस्ट की जो जीभ थी ना वो बाहर लटकी हुई थी। तो ऑब्वियस सी बात है वो घोस्ट स्कॉलर को डराने की कोशिश कर रहा था। स्कॉलर ने क्या किया, पेंट ब्रश उठाया और उसको पूरा पूरा काला पोत दिया, जांग फी जितना काला कर दिया। जांग फी थर्ड सेंचुरी में जो हान डायनेस्टी थी ना चाइना की, उसका एक ड्रेडेड जनरल था, बहुत सारे लोगों को मारा उसने। तो बेसिकली जब यहाँ पे इस स्कॉलर ने उस डराने वाले घोस्ट का मुंह काला कर दिया, वो जो घोस्ट था वो डर के भाग गया। बेसिकली वो जो घोस्ट खिड़की से झांक रहा था उसको यहाँ पे यूएसए बता रहे हैं माओ जेडोंग और स्कॉलर को बता रहे हैं चाइना। क्या था ना कि उस समय पे माओ जेडोंग ने दो इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए थे। किनमेन और मात्सु आइलैंड के ऊपर बम गिराए थे ताइवान में। असल में आपको बता दूं ये चाइना है, इधर ताइवान है, लेकिन बिल्कुल मेनलैंड चाइना से लगे दो तीन आइलैंड से, एक है किनमेन आइलैंड, एक है मात्सु आइलैंड। इन किनमेन और मात्सु आइलैंड को एडमिनिस्टर करता है ताइवान, बट ये बिल्कुल लगे हुए हैं चाइना से, ठीक है।
तो कुल मिला के ओवरऑल इन दो आइलैंड्स के ऊपर यहाँ पे बम गिराए थे किसने, शेलिंग की थी किसने, माओ जेडोंग। माओ जेडोंग ने ये बोला कि जितना ज्यादा तुम घोस्ट से भूत से डरोगे उतना ही वो तुमको डराएगा। ये बात है 1959 की। 1959 में यूएस ने रिकॉग्निशन दिया था रिपब्लिक ऑफ चाइना को, ताइवान की सरकार को, ना कि पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना को। तो उस समय पे तो हालात बिल्कुल ही अलग थे। आज की डेट में तो पूरी दुनिया वन चाइना पॉलिसी को मानता है, ताइवान को तो कोई अलग से रिकॉग्नाइज भी नहीं करता। लेकिन ये उन्नीस सौ उनसठ का समय है जब माओ जेडोंग राज कर रहा था और उस समय पे वन चाइना पॉलिसी नहीं थी। उस समय पे जो ऑफिशियल चाइना की सरकार मानी जाती थी यूएस के द्वारा, वो रिपब्लिक ऑफ चाइना थी। आज की डेट में जब US house speaker Nancy Pelosi पहुँची ताइवान के अंदर और ये जो मिलिट्री ड्रिल्स हुई, यहाँ पे ओवरऑल एक मुद्दा फिर से सामने आ गया है कि क्या वो जो घोस्ट खिड़की से झांक रहा है, यूएस की बात हो रही है, क्या वो डर रहा है, क्या वो ताइवान के एक स्ट्रांग स्टैंड लेने की वजह से पीछे हट रहा है? देखिए कहीं से भी वो पीछे तो हटता नजर नहीं आ रहा है। तो भले ही चाइना कई बार कोशिश कर चुका है इस घोस्ट को डरा के भगाने का, लेकिन वो घोस्ट डर के नहीं भाग रहा है, मतलब यूएसए पीछे यहाँ पे नहीं हट रहा है। अब अगर आप देखें फर्स्ट ताइवान क्राइसिस और सेकंड ताइवान क्राइसिस, ये ताइवान स्ट्रेट क्राइसिस की बात हो रही है। किनमेन और मत्सु आइलैंड पे माओ जेडोंग ने उन्नीस सौ चौवन में बम गिराए, उन्नीस सौ अट्ठावन में बम गिराए। उन्नीस सौ चौवन को बोला गया फर्स्ट ताइवान स्ट्रेट क्राइसिस, उन्नीस सौ अट्ठावन को बोला गया सेकंड ताइवान स्ट्रेट क्राइसिस। ये बेसिकली एक एफर्ट था ताइवान के ऊपर कब्जा करने का। अब जैसे ही ये बम गिराए यहाँ पे चाइना ने, वैसे ही यूएस ने अपनी नेवी की सेवेंथ फ्लीट को मोबिलाइज कर दिया, ताइवान भेज दिया। तो चाइना डर गया। उस समय पे 1950s में तो चाइना के पास अपनी पूरी नेवी तक नहीं थी, यूएस के साथ वो क्या ही लड़ता। 1970s में कुछ सोवियत से रिलेटेड बॉर्डर पे प्रॉब्लम आ गई। एक बहुत बड़ा जायंट चाइना के नॉर्थ में भी तो था ना सोवियत यूनियन। तो इस कंटेक्स्ट में लेके ताइवान के मैटर को कुछ समय के लिए बैकग्राउंड में रख दिया चाइना ने, और चाइना ने खुद की इकोनॉमिक डेवलपमेंट और मिलिट्री डेवलपमेंट पे काम किया। समझ गया? धीरे धीरे करके चाइना अपने आप को डेवलप कर रहा था। चाइना के दिमाग में एक चीज क्लियर थी कि कभी ना कभी इस ताइवान को तो अपने साथ मिला लेंगे, लेकिन अभी ताइवान को लेकर लड़ाई करना ठीक नहीं है, अभी अपनी डेवलपमेंट पे ध्यान दिया जाए ज्यादा सही है। फिर आया 1995 का समय। ताइवान के प्रेसिडेंट ली तिंग हुई ये यूएस की कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में जाते हैं। अभी जैसे ये कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में पहुँचे, चाइना नाराज हो गया, इसने फिर से ताइवान स्ट्रेट में मिलिट्री ड्रिल शुरू कर दी। इसको बोला गया थर्ड स्ट्रेट क्राइसिस। तो पहली 94, 1954 में, दूसरी 1958 में, तीसरी 1995 में, और चौथी कब होगी? चौथी होगी अब, जब यहाँ पे नैन्सी पेलोसी की विजिट के बाद खतरनाक मिलिट्री ड्रिल्स की हैं। भाई आप समझिए, ऐसी मिलिट्री ड्रिल्स ताइवान की जमीन के ऊपर से मिसाइल उड़ती हुई गई है एक, और ताइवान का जो आप कह लो टेरिटोरियल सी है उसमें तक घुस गई आपकी चाइना की नेवी। जब थर्ड ताइवान स्ट्रेट क्राइसिस हुई थी 1995 में, तब यूएस बिल क्लिंटन ने अपना यूएस एयरक्राफ्ट कैरियर भेज दिया था ताइवान स्ट्रेट में।
आज की डेट में क्या इस मिलिट्री ड्रिल्स के समय पे जो चौथी ताइवान स्ट्रेट क्राइसिस हुई है, जिसमें ताइवान को चारों तरफ से घेर के मिलिट्री ड्रिल्स की चाइना ने, क्या यूएस अपना कोई वॉरक्राफ्ट भेज सकता है? नहीं भेज सकता। जो बाइडेन भेज देगा ना, वर्ल्ड वॉर छिड़ सकता है यहाँ। तो आप देखो, जब तीनों क्राइसिस हुई, first Taiwan Strait crisis, second Taiwan crisis, third Taiwan Strait crisis, तब यूएस ने अपने यहाँ पे नेवल फ्लीट्स को डिप्लॉय किया, चाइना पीछे हट गया। लेकिन अभी जो चौथी नेवल स्ट्रेट क्राइसिस हुई, जो ड्रिल्स कंडक्ट की, जो अभी हुई है, इस पे यूएस ने अपना कोई भी एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं भेजा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि चाइना की इकोनॉमिक और मिलिट्री ताकत दोनों अब बहुत हद तक बढ़ चुकी हैं, और अब अगर यूएसए एक लिमिट से ज्यादा इंटरफेयर करेगा तो एक फुल स्केल वॉर यहाँ पे छिड़ सकता है, जो कि अपने आप में एक बड़ी ही डेंजरस सिचुएशन हो जाएगी। ओके, तो ये पूरा यहाँ पे मुद्दा है। अब बात यह है कि देखिए, ताइवान को कब्जा करना चाइना के लिए प्रायोरिटी पे। जब फर्स्ट ओपियम वॉर हुआ था 1839 से 1842, जब चाइना का ये सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन शुरू हुआ था, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के हाथ से ये निकल गया था आपका ताइवान का आइलैंड। बाद में ताइवान का आइलैंड जापान के पास चला गया, फिर से आपका रिपब्लिक ऑफ चाइना के पास आ गया, फिर रिपब्लिक ऑफ चाइना की जो कोमिंटांग पार्टी के हेड थे चियांग काई-शेक, वो भाग के ताइवान के ऊपर चले गए। तब से ताइवान अलग है। ताइवान को कब्जाना चाइना के लिए हिस्टोरिकली, पॉलिटिकली हर तरीके से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिक एंगल तो बहुत बाद में आता है। माओ जेडोंग का एक सपना था कि उनके लाइफ टाइम में ताइवान को कब्जाया जा सके, बट ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, क्योंकि माओ जेडोंग के समय पे चाइना इतना स्ट्रांग नहीं हुआ था। डेंग ज़ियाओपिंग के समय पे चाइना स्ट्रांग हो रहा था। डेंग ज़ियाओपिंग का तो सिद्धांत ही था कि शांत रहो, पहले अपनी ताकत बढ़ाओ। जी जिनपिंग एक ऐसे समय पे आया है जिस समय पे ओवरऑल चाइना काफी ताकतवर हो चुका है, और अब जी जिनपिंग एक ऐसे लीडर की तरह यहाँ पे उभर के आना चाहेगा जिसको आगे आने वाले समय में इस चीज के लिए याद किया जाए कि ताइवान के ऊपर कब्जा करने में इस पर्टिकुलर लीडर ने अपना रोल प्ले किया। देखिए, डेंग ज़ियाओपिंग और माओ जेडोंग ये दोनों ही लीडर्स ताइवान के ऊपर कब्जा नहीं कर पाए, और जी जिनपिंग ऑब्वियसली बात है बहुत ही एग्रेसिव लीडर है, तो वो पूरी कोशिश करेगा ताइवान के ऊपर कब्जा करने के लिए। क्योंकि देखिए, कोई भी एक सुपर पावर के लिए सुपर पावर बने रहना तब तक रेलेवेंट होता है जब उसकी रीजनल हेगेमोनी बनी हो। यूएस की रीजनल हेगेमोनी है, अपने इलाके में यूएस की चलती है, दोनों तरफ पैसिफिक ओशन है, अटलांटिक ओशन है, जो यूएस चाहता है वो होता है। सोवियत यूनियन की ब्लैक सी और बाल्टिक सी में चलती थी। चाइना की अगर ताइवान के ऊपर भी ना चली तो overall global powerful stature China नहीं अपना पाए। और इकोनॉमिक एंगल भी है, कल की डेट में ओवरऑल अगर ताइवान के ऊपर कब्जा हो जाता है तो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पूरी दुनिया की चाइना के हाथ में आ जाती है, और बहुत सारी इकोनॉमिक फैक्टर्स भी हैं। ताइवान में ताइवान एक डेवलप्ड कंट्री है, मैं आपको बता दूं, तो ताइवान के ऊपर कब्जा करना चाइना को इकोनॉमिकली बहुत मदद करेगा। हालाँकि इनिशियली उसका नुकसान भी बहुत होगा।
तो ये ओवरऑल चीज यहाँ पे निकल के आ रही। एक स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट के बीच में ताइवान के ऊपर कब्जा करना चाइना के लिए दिन ब दिन इंपॉर्टेंट हो जाता है और उसका लीडर हो सकता है आगे आने वाले कुछ समय में ताइवान को कब्जाने की कोशिश करेगा। हालाँकि मैं बता दूँ कि जब ये होगा उस समय भी चीजें प्रॉब्लमेटिक होंगी। कई बार जो बाइडेन से ओपन प्लेटफॉर्म से पूछा गया है कि कल की डेट में अगर चाइना ताइवान पर अटैक करता है तो क्या आप मदद करोगे? जो बाइडेन बोलते हैं हम मदद करेंगे। बाद में यूएस के प्रेसिडेंशियल ऑफिस से स्टेटमेंट आता है कि नहीं भाई हम तो वन चाइना पॉलिसी को फॉलो करते हैं, हम तो स्ट्रेटेजिक एम्बिग्यूटी को फॉलो करते हैं। मतलब यूएस ने ये क्लियर नहीं किया है कि कल की डेट में अगर चाइना ताइवान पर अटैक करता है तो वो मदद करेगा या नहीं करेगा। लेकिन जो अभी मतलब कह लो सिग्नल्स निकल के आ रहे हैं, वो सिग्नल्स यही बता रहे हैं कि कुछ ना कुछ मदद तो देखो यूएस की तरफ से आएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं ओवरऑल ताइवान स्ट्रेट में जो क्राइसिस की वजह है वो यूएस है, वेस्टर्न कंट्रीज है। तो अगर ऐन समय पे ताइवान को वेस्टर्न कंट्रीज ने छोड़ दिया, यूएस ने छोड़ दिया, तो यूएस की मट्टी पलित बदनामी भी बहुत होगी। तो इस कंटेक्स्ट में यूएस छोड़ देगा ताइवान को ऐसे क्रूशियल टाइम पे, इस बात के चांसेस काफी कम है। अगली news, maritime partnership is still a work in progress. देखिए क्या है, यूएसएनएस चार्ल्स ड्रू, ये यूनाइटेड स्टेट्स की नेवी का एक ड्राई कार्गो शिप है। ये चेन्नई में एक इंडियन फैसिलिटी में पहुँचा है, एलएनटी की फैसिलिटी है, वहाँ पे रिपेयर्स के लिए पहुँचा है। ये अपने आप में बहुत बड़ा आप कह लो इवेंट है। इंडिया और यूएस की बायलैटरल स्ट्रेटेजिक टाइज की बात की जाए, ये पास्ट डिकेड में बहुत बड़े हैं, लेकिन reciprocal repair of military vehicles ये अब तक नहीं हुआ था। हालाँकि मैं आपको बता दूँ, ये जो चार्ल्स ड्रू नाम का शिप है ना, ये ड्राई कार्गो शिप है, ये मिलिट्री वेसल्स नहीं है, ये फ्रिगेट नहीं है, ये डिस्ट्रॉयर नहीं है, ये वॉरशिप नहीं है। तो इस कंटेक्स्ट में लार्सन एंड टूब्रो के काटूपल्ली डॉकयार्ड पे चार्ल्स ड्रू पहुँचा है और यहाँ पे इसकी रिपेयरिंग शुरू हो रही है। इससे दो तीन चीजें होती हैं। एक तो logistic exchange memorandum of understanding नाम का जो मिलिट्री लॉजिस्टिक एग्रीमेंट है, जो कि इंडिया यूएस के बीच में साइन हुआ था 2017 में, इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट में दोनों देश के जहाज एक दूसरे के पोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं रिफ्यूलिंग वगैरह के लिए, ठीक है भाई। लेकिन at the same point of time LEMOA का फुल पोटेंशियल किससे मीट होगा? इस प्रकार के रिपेयर वर्क से मीट होगा। अगर यूएस के जहाज आके इंडिया में रिपेयर कराते हैं और इंडिया के जहाज सेल करते वक्त यूएस के पोर्ट्स पे जाके रिपेयर कराते हैं, अपने आप में ये बड़ा ही पॉजिटिव चीज है। दूसरी चीज दोस्तों ये है कि पूरी दुनिया में इंडिया की रिपेयर फैसिलिटीज की वाहवाही होगी। अगर यूएस के कार्गो शिप्स, यूएस मिलिट्री के कार्गो शिप्स, यूएस नेवी के कार्गो शिप्स इंडिया में आके अपनी रिपेयर फैसिलिटीज को अवेल कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इंडिया की रिपेयर फैसिलिटीज वर्ल्ड क्लास है।
स्टेट ऑफ द आर्ट है। और इसके चलते हजीरा गुजरात में, काटूपल्ली में इस प्रकार की रिपेयर एक्टिविटीज आगे आने वाले समय में हमें ज्यादा देखने को मिल सकती है। और कहीं ना कहीं ये इंडिया के आत्मनिर्भर भारत और make in India Bharat initiative को भी एक पुश देगा। लेकिन एक कैच है यहाँ पे। कैच ये है कि मजा तब आएगा जब यूएस के फ्रिगेट्स और डिस्ट्रॉयर्स आके अपना रिपेयरिंग कराएं। अभी जो शिप आया है वो एक कार्गो शिप है, और कार्गो शिप ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बट क्या डिस्ट्रॉयर्स आएंगे, क्या फ्रिगेट्स आएंगे, क्या एयरक्राफ्ट कैरियर आके हमारे पोर्ट पे रिपेयरिंग कराएंगे यूएस के या किसी और बड़ी वेस्टर्न कंट्री के, फ्रांस जैसी या जर्मनी जैसी कंट्रीज के? This is a thing to see in the future. ठीक है, ओवरऑल अभी भी न्यू दिल्ली और यूएस के बीच में नेवल फील्ड में या फिर ओवरऑल आर्म्ड फोर्सेस के फील्ड में जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, इसका फुल पोटेंशियल अभी भी बचा हुआ है। अभी भी एक फुल पोटेंशियल की तरफ हम पूरी तरीके से नहीं बढ़ पाए, ठीक है ना। तो इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखें तो आगे आने वाले समय में अगर ये फुल पोटेंशियल मीट हो जाता है, एक इस प्रकार की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कंसोलिडेट हो जाती है, तो नाटो से एसोसिएटेड जितने भी वॉरशिप्स हैं वो इंडिया में डॉक हो सकते हैं, इंडिया के अंदर अपनी रिपेयरिंग, रिफ्यूलिंग, रिफ्यूलिंग तो खैर वो करते हैं, रिपेयरिंग वगैरह कर सकते हैं, और ये अपने आप में एक बड़ा ही पॉजिटिव बूस्ट होगा इंडिया की शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री के लिए। अब इस कंटेक्स्ट में जो यूएस की पोजीशन रही और इंडिया की पोजीशन रही है रशिया यूक्रेन वॉर में, इसमें थोड़ी प्रॉब्लम जरूर रही है, बट फिर भी ओवरऑल स्ट्रेटेजिकली इंडिया यूएस एक दूसरे के साथ है। अभी रिसेंटली यूएस ने M H sixty R multi role helicopters India को प्रोवाइड किए। एक और हेलीकॉप्टर आप कह लो इसी महीने के एंड तक आ जाएगा। फिर रिसेंटली इंडिया ने एक और एग्रीमेंट में अपना रोल किया है, कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस। ये एक बहरीन बेस्ड मल्टीलेटरल पार्टनरशिप है, इसके बारे में मैंने Current Affairs में बताया था। इसमें इंडिया ने as an associate member join किया है। कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस का पाकिस्तान भी एक फुल टाइम मेंबर है। तो एसोसिएट मेंबर की तरह जुड़ के इंडिया के ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, बट इंडिया वॉलेंट्री बेसिस पे कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस को अपनी मदद दे सकता है। इस कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस का जो हेडक्वार्टर है वो आपका बहरीन में है और यूएस मिलिट्री नेवल कमांड इसको लीड करता है। उस यूएस मिलिट्री नेवल कमांड में इंडिया का डिफेंस अटैचे भी इन्वॉल्व होगा। लेकिन जरूरी यह है कि इस प्रकार के जो एग्रीमेंट है सीएमएफ कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस, इसमें इंडिया एक एसोसिएट मेंबर की तरह ना जुड़ के एक फुल टाइम मेंबर की तरह जुड़े। जब इंडिया इस प्रकार के एग्रीमेंट्स में एक फुल टाइम मेंबर की तरह जुड़ेगा तब जाके हम बड़े स्केल पे ओवरऑल एक US led combined multilateral environment के अंदर अपनी इंपॉर्टेंस को दिखा पाएंगे। यूएस जो सेंट्रल कमांड है ना आपकी, ये यूएस सेंट्रल कमांड के अंदर एक नेवसेंट है, US naval forces central command, ठीक है ना, ये बहरीन में बेस्ड है। तो बेसिकली इस पर्टिकुलर कमांड में इंडिया का जो लाइजन ऑफिसर होगा ना, वो बहरीन में इंडियन एम्बेसी का जो मिलिट्री अटैचे होगा वो होगा। तो ये उसको एडिशनल असाइनमेंट सा दे दिया गया है। एडिशनल असाइनमेंट नहीं, सीएमएफ जैसे एंगेजमेंट्स इतने इंपॉर्टेंट मल्टीलेटरल एंगेजमेंट्स हैं कि यहाँ पे डेडिकेटेड बेसिस पे एक इंडियन मिलिट्री या नेवी को ऑफिसर यहाँ पे डिप्लॉय होना चाहिए।
तब जाके बड़े स्केल पे मल्टीलेटरली हम किसी एक ऐसे एग्रीमेंट में इन्वॉल्व होकर यूएस के साथ नेवी के फील्ड में, नेवल फील्ड में अपनी स्ट्रेटेजिक पॉलिसी को आगे बढ़ा पाएंगे। ये बातें यहाँ पे बताई गई। फिर centre versus state tussle over IAS postings, इसको मैं अलग से आपके साथ डिस्कस करूंगा। डाटा अपॉर्चुनिटी और ये भी देखा जाएगा। एक और आर्टिकल है यहाँ पे, finding a home, the establish adoption process should not be bypass to increase the number. ये एक प्रकार का रिवीजन करा रहा हूं मैं आपका। अभी रिसेंटली आपको पता चला है review of guardianship and adoption laws, इसके रिस्पेक्ट में एक रिपोर्ट आई है parliamentary standing committee on personal public grievances law and justice के द्वारा। इस पर्टिकुलर रिपोर्ट का क्या बोलना है कि आज भी हमारे देश के बड़े-बड़े शहरों में ट्रैफिक सिग्नल्स पे बच्चे भीख मांगते नजर आ जाते हैं, उनके पास खाने पीने के पैसे नहीं है। जबकि आप ऑफिशियल डाटाबेस उठा के देखोगे तो केवल 2430 बच्चे अवेलेबल हैं इंडिया में अडॉप्शन के लिए, और प्रोस्पेक्टिव पेरेंट्स कितने हैं? 27,939। तो सेंट्रल अडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटीज के साथ पेरेंट्स ने रजिस्टर किया है 27,939, जबकि 2017 में ये नंबर था 18,000, दिसंबर 2021 तक ऑलमोस्ट 28,000 पे पहुंच गया। जबकि बच्चे कितने अवेलेबल हैं? Legally only 2430 kids are available for adoption. Total 6,996 orphaned abandoned children है, but available for adoption only 2430 है। तो इतना कम नंबर क्यों भाई? 2021-22 में जो नंबर ऑफ बच्चे अवेलेबल जिनका अडॉप्शन हुआ था वो 3175 थे। तो इसके बहुत से वजह मैं आपको पहले बता चुका हूं। बहुत सारे तो बच्चे ही ऐसे हैं जो अडॉप्ट होना नहीं चाहते, बहुत सारे बच्चे ऑर्फन ऐसे जिनकी एक माँ या एक बाप नहीं है, तो जो प्रेजेंट माँ या बाप है या फिर जो भी उसकी लीगल फैमिली है वो ये नहीं चाहती कि बच्चा अडॉप्ट हो, वो चाहते हैं कि बच्चा ऑर्फनेज में रहे। कई केसेस में तो बच्चों का खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस पहले का इतना खराब होता है कि वो ऑर्फनेज में ही रहना पसंद करते हैं, वहीं पढ़ना लिखना पसंद करते हैं, वो किसी एक अडॉप्शन में जाना ही नहीं चाहते। कई बार क्या होता है कि माँ बाप बच्चे अडॉप्ट कर लेते हैं, बाद में आके फिर से उसको ऑर्फनेज में छोड़ जाते हैं। यहाँ पे ओवरऑल जो प्रोस्पेक्टिव पेरेंट्स हैं उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग की जरूरत है, उनको ये बताने की जरूरत है कि अडॉप्शन का मतलब ये नहीं है कि तुम सिर्फ बच्चे को खाना, हेल्थ, एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हो, उसकी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी होनी चाहिए। तो ये कुछ बातें हैं यहाँ पे अडॉप्शन को लेके। ओवरऑल ये नई रिपोर्ट टेबल हुई है, let's see इसमें क्या एक्शन होता है क्या नहीं होता है, डिटेल में मैं पहले ही आपको चीजें बता चुका हूँ। फिर sudden death, AIFF को जो यहाँ पे फीफा ने सस्पेंड किया, इसके बारे में मैंने कल के करंट अफेयर्स में भी आपको डिटेल में समझाया था। बोन ऑफ कंटेंशन क्या था, ये जो थर्ड पार्टी है कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर, ये थर्ड पार्टी 50% रिप्रेजेंटेटिव दे रही है प्रीवियस फुटबॉल प्लेयर्स को, जबकि फीफा ने रिकमेंड किया है 25% रिप्रेजेंटेटिव। जो स्टेट की रेगुलेटरी बॉडीज हैं वो 50% रिप्रेजेंटेशन से तैयार नहीं है। तो सीओए के इंटरफेरेंस के चलते ओवरऑल फीफा ने एआईएफएफ को बैन कर दिया। अब इस बात को लेके एआईएफएफ भी थोड़ा घूम गया है, सुप्रीम कोर्ट भी यहाँ पे केंद्र की सरकार को बोल रहा है कि भाई जल्दी से जल्दी कुछ ना कुछ मिडिल ग्राउंड ढूंढिए, फीफा के साथ बातचीत करिए, ओवरऑल एआईएफएफ का जो प्रॉपर वर्किंग तरीका है इसको फिर से लेके आइए, ताकि ओवरऑल हम जो under 17 women's world cup host कर रहे हैं वो अपॉर्चुनिटी हमारे हाथ से ना चले जाए। हमारी जो टीमें हैं जैसे गोकुलम केरला एफसी और एटीके मोहन बगान, ये एएफसी वुमेन्स क्लब और एएफसी कप में खेल पाए। हमारे पास जो थोड़े बहुत बेनिफिट्स है फुटबॉल के फील्ड में वो हमारे पास से ना चले जाएं, इसलिए जल्दी ही फीफा की जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उसको मानते हुए, सीईओ को हटाते हुए ग्राउंड लेवल पे एक प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन के साथ प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो, एआईएफएफ फिर से फुल्ली फंक्शनल हो जाए, ये बहुत तेजी में जरूरत है, क्योंकि फीफा ने जो रिकॉग्निशन विड्रॉ किया है ये लॉन्ग टर्म में इंडियन फुटबॉल को काफी नुकसान पहुंचा सकता है। तो यहाँ पे मैं लेक्चर खत्म कर रहा हूँ दोस्तों। आशा करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे के जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ लेक्चर्स को शेयर करें। ज्वाइन बटन अब अवेलेबल नहीं है तो सुपर thanks का ऑप्शन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लेक्चर को शेयर जरूर करिएगा। Have a great day.